Hey guys, welcome back to the video and हमारे पास क्वेरी आई है विशाल मुंडो की तरफ से। मैंने फाइव मंथ पहले H D F C index Sensex fund में दो हज़ार रुपये मंथ की एस I P शुरू की थी। आज उसका रिटर्न लगभग निगेटिव में तीन सौ पच्चीस रुपये है। मैं देख रहा है, मैं दिखा मैं दिखा रहा है क्या मुझे अपना पैसा विड्रॉल कर लेना चाहिए या वेट करना चाहिए, क्योंकि कहा जा रहा है और मंदी आने वाली है। कहा जा रहा है और मंदी आने वाली है। तो ये जो मंदी आने वाली है, एक तो ये दूसरे लोग कह रहे हैं, आपको क्या लगता है मंदी आने वाली है या नहीं? देखो, फर्स्ट थिंग फर्स्ट आपको यहाँ पे समझना चाहिए कि आपने जो इन्वेस्टमेंट की है, आपने इंडिया की टॉप थर्टी कंपनीज, लिस्टेड कंपनीज के अंदर इन्वेस्टमेंट की है। क्या वो इंडिया की टॉप थर्टी जो कंपनीज है वो बंद हो जाएगी मंदी आने वाली है तो, या वो हो सकता है अगले छः महीने के लिए थोड़ा कम प्रॉफिट कमाए, अगले एक साल के लिए थोड़ा कम प्रॉफिट कमाए। क्या वो हमेशा बिना प्रॉफिट के काम करती रहेगी या बंद हो जाएगी, या फिर इंडिया के अंदर कुछ ऐसा हो जाएगा कि इंडिया की ही ग्रोथ बंद हो जाए? क्या आप जो कह रहे हो कि मंदी आने वाली है, आपने सुना है, तो आपने सुना है तो इसके अंदर आपने खुद भी कुछ दिमाग लगाया है या नहीं? जो मंदी आने वाली है क्या वो परमानेंट मंदी है या वो मंदी एक साल, अठारह महीने, दो साल रहेगी, फिर तेज़ी आएगी? तो ये जो मंदी है वो एक साइकिल है। मार्केट, स्टॉक मार्केट के अंदर में या फिर इकोनॉमी के अंदर में भी आप समझो, तेज़ी भी आती है, मंदी भी आती है। नॉर्मली बात करें, मंदी छोटी होती है और तेज़ी बड़ी होती है, और इसीलिए लॉन्ग टर्म में जो मार्केट है या फिर इकोनॉमी है वो ग्रोथ ही करती है, क्योंकि छोटी मंदी और बड़ी तेज़ी होती है। एंड जो आपने इन्वेस्टमेंट की, जो पाँच महीने पहले आपने किया था दो हज़ार रुपये की एस I P start, मान लेते हैं अगर आपने बीस हज़ार की एस I P start की होती तो अभी तो जो आपका अभी जो है लॉस वो अभी से दस गुना होता। अगर आपने दो लाख की एस I P start की होती तो और ज़्यादा बड़ा लॉस आपको दिख रहा होता, तो क्या तभी भी आप Exit करके भाग जाते? अभी आपको तीन सौ पच्चीस रुपये वो दिख रहे हैं, इसलिए आप सोच रहे हो Exit करके भाग जाते। अगर वो तीस हज़ार रुपये या तीन लाख रुपये आपको दिखते लॉस में, तो क्या तभी भी आप Exit करके भाग जाते? तभी तो आप थोड़ा सा तो सोचते कि पेशेंस रखते हैं, ऊपर जाएगी। तो कभी भी अपने इन्वेस्टमेंट को छोटा मत सोचो। एंड पाँच महीने हुए हैं, आप आए होगे, मिनिमम भी आपने पाँच साल की, आपको इक्विटी के अंदर आप आए ही हो, तो मिनिमम भी आपने सोचा होगा कम से कम पाँच साल तो इन्वेस्टमेंट करके रखना, इन्वेस्टेड रहना है। और पाँच महीनों में ही वो पाँच साल का आपका जो फोकस था, पेशेंस था, स्ट्रांग विल था, टूट गया, ख़त्म हो गया सिर्फ तीन सौ रुपये का लॉस देखकर। और ये बात सिर्फ इनकी नहीं है, मेजॉरिटी में लोगों का यही हाल होता है। छोटी सी एस I P start करते हैं, अगर मार्केट नीचे जाती है वो सोचते हैं अभी छोटा सा लॉस हो रहा है, Exit करके भाग जाते हैं और कभी दोबारा नहीं आते, क्योंकि उनके दिमाग में ही ऐसा हो जाता है कि स्टॉक मार्केट में हमेशा लॉस ही होता है।
क्यों लॉस हुआ? क्योंकि पेशेंस ही नहीं रखे। जैसे ये नहीं रख रहे हैं और वैसे ही आप लोग भी नहीं रखते हैं। पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल का सोच के आते हैं और दो महीने, पाँच महीने में बस लॉस हो रहा है और निकल के भाग जाते हैं डर के। तो डेफिनेटली आपको वेट करना चाहिए, आपको भी और ऐसे जितने भी लोग हैं जिनको अभी उनकी इन्वेस्टमेंट दिख रही है लॉस में, उनको वेट करना चाहिए। कब? अगर उनको इंडिया की ग्रोथ पे भरोसा है, अगर उनको लगता है कि इंडिया में ग्रोथ होगी, इंडिया आगे और अच्छा कर सकता है, ना कि पाकिस्तान और श्रीलंका की तरह इसकी इकॉनमी फॉल हो जाएगी, गिर जाएगी, इंडिया ख़त्म हो जाएगा। अगर आपको इंडिया पे भरोसा है, इंडिया की ग्रोथ पे भरोसा है, तो इंडिया के स्टॉक मार्केट पे भी भरोसा होना चाहिए। और आपने तो इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट किया है, ये तो डायरेक्टली लिंक है इंडिया के ग्रोथ से। अगर इंडिया का ग्रोथ होगा तो उसकी जो टॉप थर्टी कंपनीज है वो भी ग्रो करेंगी ही। तो आप तो एकदम सेफेस्ट इन्वेस्टमेंट करके चल रहे हो और फिर भी इतना घबराओगे तो कैसे चलेगा? आपको डेफिनेटली वेट करना चाहिए।